एसुल के MBA Admission Process 2002-2003 Session के उपर में जो है चर्चा कनम बोली हैं कि अखिर एसुल में आपको MBA में जो है कैसे admission मिलेगा साथ में इसको लेकि जो है eligibility और criteria क्या है साथ में इसके admission form जो आपको कैसे फिलब करना है MBA में जो है total कितना seat है MBA जो है total कितने सालुक होगा इसकी जो है face कितना होगा तो पूरे detail में आज हम इसी के उपर में जो है चर्चा कनम बाले हैं बाकी गिर आप चैनल पर नहीं हो चैनल को subscribe कर जिगा साथ में बेल लिकिन को press click button बल जिगा तकि इसी तरस और video मारे चैनल पर आपको मिलता रहे तो दुस्तो एसुल के official website जो कि एसुल.du.ac.net पर आओगे तो यहां पर आपको जो है नीचे admission form का जो है link देखने को मिल जाएगा तो यहां पर आपको दिख रहा होगा Master of Business Administration MBA Registration 2022 तो इसी पर आपको जो है click करना है इसमें जो है सारा detail जो है बताया गया है कि इसमें जो है total कितना seat है MBA जो है कितने सालों का होगा साथ में इसके registration form की last date क्या है आपको जो है form कैसे fill up करना है कौन-कौन सा important documents जो है आपके पास में होना चाहिए इसको लिख जो है eligibility of criteria क्या है तो सारा कुछ जो है इसमें बताया गया है तो पहले तो जहा हम इसको download कर लेते हैं फिर जहां बाकी चीजों पर चर्चा करेंगे इससे पहले आपको बता दूँ कि अभी तक आपने जहां हमारे telegram group को जो है join नहीं किया है तो उसको जो है prospective download होके आचुका है तो अब जो हम नीचे चलते हैं और देखते हैं कि आखिरिसमें जो है क्या चीज कहा गया है तो यहां पर जो है सबसे चीज जो है एक important देख सकतो यह जो है MBA आपका जो है दो साल को होगा यानि कि टोटल जो है चार समेस्टर का होगा यानि कि चार समेस् है हम आपको जो है वही बताएंगे तो आपको जो है नीचे आना है यहां पर जो है आप जो है about the department के बारे में पर सकते हो कि आखिर ए-स-2 like कि यूँ आप सर्थ है उसके बाद जो है उसके बाद आपका सथ यृ और आपका सधने बाद कशकची आपका 37 अक्ट्वर को जारी किया जाएगा सब्सक्राइब होगा जो admission को लेके तो उसमें आप करवा सकते हो जो भी सीट बचेगा उसमें आपको admission मिल जाएगा तो यही है अब जो हम चलते हैं बाकी चीजों पर तो यहां पर देख सकते हो program structure जो है यहां पर दिया हुआ है total जो है आपका दो साल का होगा और यह जो है चार साल तक यह courses को कड़ सकते हो यानि कि अगर आप है इसी सब्जेक्ट में भैक नेता है निश्चे आते हैं निश्चे आओ तो यहां पर तो कोénñे को मिल जाएगा कि फर्स semester में आपको जहां क्या क्या पढ़ना होगा पूरे डिटेल में यह भी दिया हुआ है तो इसको आप अच्छे पढ़ लें उसके बाद यहां पर देख सकतो है अलेक्टिब कोर्सेज एरिया तो यह सब दिया हुआ है तो इसको आप खुछ से पढ़ सकते हो अब जो हम चलते हैं नीचे और नीचे जो है जो इंपोर्टेंट चीज है वह मैं आपको बता देता हूं इसमें कोई भी कन्फ्यूज होने बाली बात नहीं है अगर कोई भी आपका कन्फ्यूजन है तो आप हमें कभी भी इंस्टाग्राम पे फॉलो करके पूछ सकते हो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जागा तो यहां पर प्रैक्टिकल और थेयोरी के बारे में बत होगा तो आप जैट पर सब्सक्रिप्रेशन होगे 50% से लेकर 60% के बीच में बीच घुव गए 50% से अगर आपका नीचे होता है तो यह आपको ध्यान रखना है अब जो हम आते हैं इंपोर्टेंट चीट पे और यह जो है अलिजबिलीटी और क्रैटेरिया को लेके अगर आपको MBA में, SL में admission लेना है तो minimum आपको किसी भी graduation होना चाहिए एक तो उसके बाद आपका 50% marks होना चाहिए उसके बाद आप यहाँ पे apply कर सकते हो उसके बाद आपका 80% mark जो graduation का mark होगा वो main होगा उसके बाद 20% जो अगर आपने कहीं पे काम किया होगा जो भी आपका experience है उसका जो है 20% जो है आपको मिलेगा उसी के according जो है आपको admission मिले वाला है तो यह जो है आपको ध्यान रखना है तो यही जो है SL का admission process है MBA को लेके बाकि इसे related कोई भी confusion है तो आप हमें comment करके बता सकते हो बाकि जो है यहाँ पे आपका online ही पूरी तरीके से admission form fill up करना है और admission form fill up करने की last date है वो 25 October तक है यह जो है आपको ध्यान रखना है बाकि जो है इसके registration fees जो है वो जो है अगर general है या फिर OBC है NCL है या फिर EWS category से है तो आपको जो है 500 रुपिया देना होगा बाकि जो है SCHT PWBD से है तो आपको जो है 100 रुपिया इसका जो है चार्ज देना होगा तो यह जो है आपको ध्यान रखना है उसके बाद जो है SOL के website पर जाना है जो कि SOL.U.S.T.IN इस पर जाके आप जो है registration form फिलप कर सकते होता है इसके बाद जो हम बताएंगे बाकि इसकी fees कितनी है यह मैं आपको बता देता होती यहाँ पर जो है fees देख सकते हो यह जो fees है टोटल आपको जो है 47,500 रुपिया जो है टोटल फिस जो है आपको एक साल का लगेगा तो यह जो है आपका जो है एसल का MBA courses का जो है फीस है तो यह जो है ध्यान रखे उसके बाद जो है admission के लिए जो आपके पास में important documents होना चाहिए उसमें जो है आपका जो है हाल फिलाल का जो है एक पासपूर साइज का जो है फोटो होना चाहिए उसके बाद जो है 10th का mark sheet होना चाहिए उसका copy होना चाहिए साथ में जो है 12th का mark sheet होना चाहिए उसके बाद जो है graduation का mark sheet जो है आपके पास में होना चाहिए उसके बाद जो है अगर आप किसी category से आते हैं तो उसका भी जो है आपके पास में एक एक काउंटी भी होना चाहिए अगर आप खुछ से एडमिस्न ले रहे हो बाकि सेबर के एडमिस्न लोगे तो आपको 500 रुपे एक्स्ट्रा भी लगेगा और वहां पर कर दिया जाएगा तो यह आपको ध्यान रखना है तो इसी परकार से आपको सारा एडमिस्न करना है यहां पर जब आप कलिक करोगे तो आपको आपको इंस्ट्रुक्स दिया हुआ यह जो है आपक best पास मेंुगे स्क्राहिशय कंशेच नोच रहे हो बटैट क है है या फिर जो है साटीफिकट है माइगरेशन साटीफिकट है या फिर जो है आपका सारा डॉक्मेंट जो होना चाहिए या फिर जो है अगर आपके सी कैटिग्री से आते हैं आपको जो है होना चाहिए उसके बाद जो है आप Google Chrome के माध्यम से अपना फॉर्म फिलप कर सकते हो उसके बाद नीचे आओगे तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको यूजर नैम जो है आपको डालना है यूजर नैम जो जिस तरह से आपको लिखा हुआ दिख रहा है इसी प करना है रिएंट्र पासबूर्ट करना है उसके बाद मोगवाईल नंडा है रिएंट्र होघा नवर डालना इसके बाद इस्टेब आपको पीछे आना है पीछे आएगे जो आपने यूजर नाम बनाया था वह यहाँ पर डाल ना सकते लिए दो create किया था वो डालना है capture code यहाँ पर फिलब करना है उसके बाद जो है login कर दिना है यहाँ पर जब आप login कर गए तो आपके सामने जो है नया portal खुल के आएगा और वहाँ पर आपको आपका जो भी marks आया है 10 में 12 में वह आपको डीटेल में फिलब करना होगा educational document जो है आपको upload करना होगा उसके बाद जो है आपको अपना जो है फोटो जो होगा वो जो है upload करना होगा signature upload करना होगा अपकी जो है application fees का चार्च जो है अलग आपसे किया जाएगा तो यही जो है total हमने पूरे detail में समझा दिया है बाकि जो है और भी कोई सवाल है इसे related या फिर कोई confusion है तो आप में comment करके या फिर जो है कभी इंस्टाग्राम पर follow करके भी जो है पूछ सकते हो बाकि हमारे telegram group को जरू जो है जरूर जो है discussion group मिल जाएगा और एक जो है आपको जो है हमारे channel का जो है group मिल जाएगा तो उस पर आप जो है कभी भी जो है कोई भी अपडेट होता है तो सबसे पहले जो है उसी पर हम डालते हैं तो वह आपको सारी जानकरी जो है मिल जाया करेगा बाकि new courses का जो है यहां पर हमने जो है अल्रीडी समझाई दिया है कितने courses है टोटल जो है इस बार 9 courses जो है आपको MBA और library science के अलाबा जो है स्टार्ट किया गया है तो यह आपको ध्यान रखना है बाकि जो है इसके बारे में आप खुद भी विबसाइट पर आके जो है इसका prospectus download करके जो है पढ़ सकते हो बाकि और भी कोई सपाल है या फिर कोई confusion है तो आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा बाकि आज के इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंदा है तो लाइक करिएगा अपने दोस्तु के साथ सेर करिएगा और चैनल पर नहीं है तो चै यूम और चैनल पर आपको मिलता रहे बांकी सुक्रिया धन्यवाद